हेलो एवरीवन, आज फिर बन रही है पायल की फरमाइश पे एक न्यू डिश और मैंने सोचा चलो आपके साथ शेयर करते हैं कि पायल ने क्या फरमाइश की है, क्या बनाने की। तो मैं बना रही हूँ एक स्पेशल सब्जी। देखिए आप, तेल चढ़ा दिया है, तेल में जीरा, अदरक और हींग डाल दिया है। अच्छे से जब ये भुन जाएंगे तो इसमें हम डालेंगे, क्या डालेंगे, प्याज। अगर आप प्याज नहीं खाते हैं तो आप मत डालिए, आपकी इच्छा है। मैंने अदरक को थोड़ा अच्छे से हिला दिया है, ये भुन जाएगा अच्छे से। उसके बाद हम इसमें प्याज डालेंगे। और प्याज को मैंने लंबा लंबा काट लिया है, जैसे हम करेलों के लिए काटते हैं ना प्याज, तो वैसा ही मैंने लंबा लंबा प्याज काटा है करेलों के लिए, क्योंकि ये एक तरह की मैं भुर्जी बना रही हूँ। और इसमें जाएंगे अब बहुत सारे टमाटर, जिन्हें मैंने रफली चॉप कर लिया है, बहुत ज़्यादा फाइन चॉप नहीं किया है, ना ही मिक्सी में पिसा है, बस चाकू से ही काट लिया है, थोड़ा पतला पतला। और इसी में काट लिया मैंने हरी मिर्च, अदरक मैंने पहले इसमें डाल दिया, लहसुन हम खाते नहीं हैं और जो आप लोग लहसुन खाते हैं तो वो लहसुन भी डाल सकते हैं, अपनी मर्जी है। थोड़ी देर ढक के हमने पका लिए हैं टमाटर, टमाटर के सॉफ्ट होने तक, ताकि अच्छे से पक जाए, क्योंकि मिक्सी में नहीं पिसता है तो इसलिए अच्छे से गलाने ज़रूरी है। सब मसाले डाल देंगे, नमक, मिर्च, हल्दी, सूखा धनिया और एक चम्मच मैंने डाला है इसमें किचन किंग मसाला। आप गरम मसाला भी डाल सकते हैं, अगर किचन किंग नहीं है तो गरम मसाला डाल सकते हैं आप इसमें। ढक के और पका लेंगे इसको अच्छे से। अरे दो मिनट में बनने वाली रेसिपी है, बच्चों के लंच में आप इसको आराम से दे सकते हैं। देख सकते हैं ग्रेवी का कलर कितना अच्छा हो गया है। और ये सुबह सुबह झटपट बनने वाली रेसिपी है, जब कुछ ना हो घर में तो आप इसे बना सकते हैं। अब मैंने इसमें काट के डाल दिया बारीक बारीक पनीर। जी हाँ, ये है paneer ki bhurji. और इसमें मैं मटर नहीं डालूंगी क्योंकि पायल ने कर दिया था मना कि नहीं मटर मत डालना, ना ही आप इसमें शिमला मिर्च डालना। तो बस ये मैंने सिंपल ऐसे ही टमाटर, प्याज और paneer ki sabji बना दी है। आप इसे paneer ki bhurji कह सकते हैं। और हमारी सब्ज़ी लगभग बन के तैयार है। अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ी सी ताज़े दूध की मलाई और थोड़ी सी डाल देंगे कसूरी मेथी। इसमें फाइनल लुक आ जाएगा इसमें। अब मैं बना रही हूँ अपने लिए लंच, क्योंकि मैं अब लंच में यही थोड़ा हल्का लिया करूँगी, क्योंकि मेरा बढ़ गया है वज़न सर्दियों में। सर्दियाँ ना जाते जाते वज़न दे जाती हैं आपको, और गलती सर्दियों की नहीं, गलती हमारी है, क्योंकि हम खूब देसी घी खाते हैं साग में, खिचड़ी में, तो वज़न तो बढ़ेगा ही। तो अभी मैं जो बना रही हूँ उसके लिए मैंने दो खीरे कस लिए हैं, और ये देसी खीरे हैं और मैंने इनका छिलका नहीं उतारा है, ऐसे ही कस लिए हैं, कड़वे नहीं थे, ये मैंने चेक कर लिया था पहले। तो दो खीरे बारीक बारीक कस लिए हैं और इनको उबालना नहीं है, ऐसे ही कच्चे ही मैंने एक प्लेट में ले लिए, देख सकते हैं आप। और मैंने लिया है मट्ठा, दही नहीं लिया है, मट्ठा लिया है, क्योंकि मैंने आज सुबह ही ताज़ा मट्ठा बनाया था तो वही लिया है। और इसमें मैं ये सारे खीरे डाल दूँगी और इसमें मैं डालूँगी थोड़ा सा काला नमक, थोड़ी सी मिर्च और थोड़ा सा भुना हुआ जीरा। तो तीनों चीज़ मिला लूँगी अच्छे से और ये मेरा लंच बन के तैयार है। और ये इतना अच्छा लगता है मुझे, मतलब या तो मैं मूंग की दाल खा सकती हूँ, ये खा सकती हूँ। तो जब मेरा वज़न थोड़ा सा बढ़ जाता है ना तो मैं ऐसी चीज़ें खा खा के फिर वज़न को थोड़ा सा बैलेंस करती हूँ। तो आ जाइए, आप भी पी लीजिए। और ये बहुत टेस्टी बना था, आप इसे पीजिए आराम से, आपको भूख बिल्कुल नहीं लगेगी। ओके, अब हम आ गए हैं छत पे ऊपर। शाम का समय है, फूल देख सकते हैं इतनी गर्मी में भी कितने सुंदर खिल रहे हैं गुलाब के, येलो कलर के भी खिल रहे हैं। और देखो इधर दूसरे वाला पेड़ है, इस पर रेड कलर की कितनी सुंदर कली बन रही है, डार्क मैरून कलर की। और एक कली ये बन रही है और इधर खिल रहा है पिंक कलर का। तो ये मेरे चार पौधे हैं गुलाब के। अगर आप भी चाहते हैं कि प्रॉपर आपके पौधे भी फूल देते रहें तो उनमें आपको करना क्या है, ऐसा गुड़ाई करते रहिए पौधों की दस पंद्रह दिन में एक बार। गुड़ाई करने से क्या होता है, पौधे में ऑक्सीजन ज़्यादा जाती है तो उससे पौधा ना अच्छा ग्रोथ अच्छी करता है। और गुड़ाई करने के बाद आपको इसमें करना क्या है, जो कुड़ी का खाद होता है ना, गोबर वाला खाद बोलते हैं जिसको, मैं यहीं हमारे नेबर्स हैं, डेयरी है जिनकी, उनके यहाँ से लेके आई थी। कितने दिन हो गए सुखा के मैंने रख लिया है। एक एक मुट्ठी डाल दी है सब में और ऐसे गुड़ाई कर दूँगी। हर दस से पंद्रह दिन में आप इसमें एक मुट्ठी खाद दे सकते हैं, तो आपके पौधे हमेशा फ्लावरिंग करते रहेंगे। और अब मैं करूँगी, एक पौधा सूख गया था तो इसमें ये पोर्चुला का एक पौधा है, ये जैसे गुलदुफैरी होती है ना तो उसी तरह का एक पौधा होता है, लेकिन ये बाहर की गुलदुफैरी है, पोर्चुला बोलते हैं इसको। तो इसमें से मैं क्या करूँगी, इसे ना कट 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 करके लगा देते हैं, तो क्या होता है ये ऐसे ही मतलब जड़ पकड़ लेते हैं। तो ये काफ़ी लंबे लंबे होते हैं, इसमें तो और निकल आएंगे। अगर कटिंग करते हैं तो पौधा ज़्यादा अच्छा हो जाता है। तो मैंने यही सोचा कि यही कर लेती हूँ, दो गमले बन जाएंगे इससे फिर। तो जो ज़्यादा लंबी लंबी ब्रांच हो रही थी ना, तो वो ऐसे ही हाथ से मैंने तोड़ लिया और बहुत ईजी टूट जाती हैं। और मट्टी ये बहुत अच्छी बनी हुई है इस पौधे की, पता नहीं पौधा क्यों सूख गया। अब मैं इसके क्या करूँगी, डंडियों के नीचे के पत्ते तोड़ लूँगी इस तरह और इसमें ऐसे लगा दूँगी इनको, नीचे के तीन चार पत्ते तोड़ के और इसमें गाड़ दूँगी। अब कुछ दिन बाद ये मेरा बिल्कुल ओके हो जाएगा। बस हमें करना क्या है, अगर हम इस समय कोई कटिंग लगा रहे हैं तो उसे लगा के पौधे को कम से कम सात से आठ दिन बिल्कुल छाँव वाली जगह में रखना है, धूप में नहीं रखना, क्योंकि धूप में ये जल जाएंगे। तो ऐसे ही मैं लगा के इसको छाँव वाली जगह में रख दूँगी और जब ये तैयार हो जाएगा ना तब भी मैं आपको दिखाऊंगी कि कैसा चला या नहीं चला, कि इतनी गर्मी में चला या मर गया। तो थोड़ी सी मट्टी और डाल देती हूँ मैं इसमें और बस अब ये हमारे दो गमले तैयार हो गए हैं बिल्कुल। थोड़ा सा पानी दे देंगे, बस इतना जितना आराम से मट्टी में चला जाए।
और जी लीजिए, पोर्चुला के दो गमले मेरे तैयार हो गए। कैसा लगा ज़रूर बताना। और आज मैं जब ऊपर आई थी तो ये सोच के आई थी कि मैंने ये बेल पत्थर का पेड़ लगाया था ना जो, तो ये डंडी डंडी सी खड़ी थी कि आज इस गमले को मैं से उखाड़ के फेंक दूंगी और इसमें दूसरा कोई पौधा लगाऊंगी। लेकिन आज मैंने देखा तो इसमें ब्रांच निकल रही हैं, देखो कितनी सुंदर सुंदर पत्ते निकल आए हैं। तो मेरा मन बिल्कुल पसीज गया <laughs> कि नहीं नहीं अब नहीं निकालूंगी, बहुत सुंदर पेड़ बनेगा। तो प्रभु जिस पर दया करते हैं ऐसे ही करते हैं। और अब शाम का समय, मैं बना रही हूँ एडियो के लिए एक लोशन। तो ये ग्रिसलिन है, गुलाब जल है और नींबू है। तो इसके लिए मैंने ले ली एक कटोरी। पहले मैं नींबू को कट कर लेती हूँ और अब मैं डाल दूँगी इसमें ग्रिसलिन। पूरी बोतल ग्रिसलिन की डाल दी है मैंने, ज़रा सी बची थी ये भी डाल देती हूँ। और इसका डबल, ग्रिसलिन का डबल मैं इसमें डालूँगी गुलाब जल। तो इस बोतल में थोड़ा सा गुलाब जल था वो मैंने डाल दिया है, थोड़ा सा मेरे दूसरी बोतल में है गुलाब जल, वो डाल दूँगी। तो ये भी मैंने डाल दिया। तो ये जितनी ग्रिसलिन थी उसका डबल गुलाब जल हो गया है। और इसी में मैं निचोड़ लूँगी ये एक नींबू। और ये इतना अच्छा लोशन बन के तैयार होता है, आप दो तीन दिन लगा के देखिए अपनी एडियो पे। रात को जैसे हल्का सा गर्म पानी से एडियो को धो लीजिए और उसके बाद लगा लीजिए। अगर हो सकता है तो मोजे पहन के सो जाइए। आप सुबह देखना आपकी एडियाँ कितनी सॉफ्ट निकलेंगी। अगर आप कंटिन्यू एक हफ्ता कर लेती हैं इस रेमेडी को तो आपकी एड्डी इतनी सॉफ्ट हो जाएंगी। और मैंने देखा है कईयों की एड्डी सर्दियों में नहीं फटती, गर्मियों में फट जाती हैं। हालांकि मेरे साथ भी यही प्रॉब्लम है, मुझे गर्मियों में अगर मैं कुछ दिन इसको इस्तेमाल ना करूँ तो, तो मेरी एडियाँ थोड़ी सी हार्ड हो जाती हैं। तो अब बस तीनों चीज़ों को मैंने मिक्स कर लिया है। और अब इसको आप एक स्प्रे बोतल में भर के रख लीजिए। मेरे पास एक गुलाब जल, गुलाब जल की ही एक बोतल है, ये स्प्रे वाली है। तो गुलाब जल तो इसका ख़त्म हो गया था, तो अब मैं इसको इसी में भर, और पहले भी मैंने बना के सर्दियों में यही रख रखा था तो ख़त्म हो गया था, तो आज मैंने दोबारा बना लिया है। ये मैं इसमें बना के पूरी बोतल फिल हो गई है, देख सकते हैं आप। इतना बनाया है कि ये बोतल फुल भर गई है। इसको आपको करना क्या है, आप इसको अपने बेड साइड में रख लीजिए। दिन में लगाओ ना लगाओ कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आप रात को जब सोने जाते हैं ना तो ऐसे स्प्रे करिए अपने हाथ पे और पैरों पे, जहाँ भी आपको लगाना है। आप इसे फेस पे भी लगा सकते हैं। सुबह उठ के सिंपल पानी से फेस को वॉश कर लीजिए। आपके फेस की, हाथों की, पैरों की इतनी चमक बढ़ जाएगी बहुत ज़्यादा, और आपकी उंगलियां जो फटी हुई हैं वो सब सॉफ्ट सॉफ्ट हो जाएंगी। वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं फिर नई वीडियो के साथ। राधे राधे।